Everyone I welcome you all to मंत्रालय वाले भैया। एंड uh, आपका ये सेकेंड वीडियो है आपकी फाइनल एक्सपेक्टेड कट ऑफ का। इसके पहले चैनल पर एक वीडियो और भी आ चुका है फाइनल एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में। लेकिन मैंने जैसा कि उस वीडियो में कहा था कि ये वीडियो 90 परसेंट आपका ऑथेंटिक है एनालाइज्ड है। इसके बाद एक वीडियो आपकी और आएगी, जिस वीडियो को मैं 100 परसेंट कह सकता हूँ कि ये सही होगी। हालाँकि आप सभी जानते हैं 100 परसेंट तो नहीं कहा जा सकता। तो मैं इसमें थोड़ा सा गुंजाइश रखते हुए 99 परसेंट की उम्मीद कर रहा हूँ कि ये जो कट ऑफ है आपकी यही रहेगी, ठीक है। लेकिन वीडियो आगे पहले पूरी डिस्क्राइब डिटेल में की जाए, इससे पहले मैं आप सभी को ये बताना चाहता हूँ कि इस कट ऑफ के बेसिस पर आप अपना कोई भी डिसीजन चेंज नहीं करेंगे। आपको जो पढ़ाई करनी है वो आप पढ़ाई करेंगे। आप अपने एग्ज़ाम्स इस कट ऑफ के बेसिस पर नहीं छोड़ेंगे कि मंत्रालय वाले भैया ने कह दिया तो अब तो सिलेक्शन हो ही जाना है, हो जाएगा, ऐसी मेरी पूरी उम्मीद है। लेकिन इस बेसिस पर आप अपने डिसीजन चेंज नहीं करेंगे, बहुत ज़्यादा होपलेस नहीं हो जाएंगे कि कट ऑफ में नहीं आ रहे हैं तो चीज़ें नहीं हो सकती। देखिए ये जो कट ऑफ है ये मैंने थर्टी फोर हंड्रेड वैकेंसीज़ पर बनाया है। हालांकि पहले मैंने सोचा था कि थर्टी सिक्स हंड्रेड पे बनाते हैं, लेकिन और मेरे हिसाब से रहेंगी भी आपकी उतनी ही, ग्रेड डी की बात है सिर्फ तो। लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि आपकी जो वैकेंसीज़ हैं वो सेफ साइड लेके चलते हैं कि सपोज़ कि 200 वैकेंसी आपकी एंटरटेन नहीं भी की गई तब भी आपकी जो कट ऑफ है उस पर इफ़ेक्ट नहीं आना चाहिए। जो कट ऑफ मैं बताने जा रहा हूँ ये 99% आप इस पर ट्रस्ट कर सकते हैं। बाकी हर कोई अपनी तरफ से बेहतर करने का प्रयास करता है, कुछ कमी रह गई हो, आपको ट्रस्ट ना हो रहा हो तो मुझे कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, आप इसको आ, नहीं मान सकते हैं। आप कह सकते हैं कि हाँ ये ठीक नहीं लग रही है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप मत मानिए, ठीक है। लेकिन मुझे ऐसा बहुत ही मेहनत की गई है वीडियो पर, काफ़ी अच्छी तरीके से एनालाइज किया गया है सब कुछ, एंड आई होप कि आपका एक एक पॉइंट इसमें क्लियर हो जाएगा। और एक चीज़ ये ज़रूर करिएगा कि वीडियो को जंप मत करिएगा कि लास्ट में चल के सीधे कट ऑफ देख लेते हैं, क्योंकि उससे कोई मतलब नहीं है, ट्रस्ट नहीं कर पाएंगे आप कट ऑफ पर लास्ट में, ठीक है। तो सारी चीज़ें पहले समझिएगा, फिर देखिएगा कि हाँ कट ऑफ फाइनली क्या मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे। तो कट ऑफ को एनालाइज करने के लिए जो सबसे पहली चीज़ आपको समझनी है वो ये है कि इस साल की जो आपकी रिक्रूटमेंट है 2022 की, ठीक है, इसको आप प्रीवियस ईयर से कंपेयर नहीं कर सकते बिल्कुल भी। आप अटेंडेंस हाँ ठीक है कंपेयर कर लीजिए कि अप्रॉक्स 50% रहेगी, रिजल्ट आपका इस तरीके से आएगा, इवन रिजल्ट में भी आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, वैकेंसीज आपकी फाइव टाइम्स हैं, ओके। आप जानते हैं कि 2020 में छः सौ इक्यानवे वैकेंसीज थी ग्रेड डी की, और इस बार अगर आपकी पैंतीस सौ के अप्रॉक्स जाती हैं तो ये फाइव टाइम्स हो गया, ठीक है।
उसके बाद अगर मैटर सेम रहता है स्किल टेस्ट में हिंदी का, क्योंकि आप जानते हैं कि जो मेनली रिजल्ट आपका आता था, मतलब ज़्यादा बच्चे जो होते थे वो हिंदी से आते थे, ठीक है। हिंदी के कैंडिडेट्स आपके ज़्यादा सिलेक्ट होते थे क्योंकि हिंदी का रिजल्ट ज़्यादा अच्छा रहता था इंग्लिश से, और हिंदी का स्किल टेस्ट आपका ठीक ठाक आपका लेवल का हुआ है इस बार। तो इसका मतलब ये हुआ कि आपका यहाँ पर रिजल्ट में थोड़ा सा डाउनफॉल देखने को मिल सकता है। लोग कह रहे हैं कि मार्क्स में कोई डिफरेंस नहीं है, लास्ट ईयर भी मार्क्स लोगों के बहुत अच्छे थे एंड इस ईयर भी मार्क्स बहुत अच्छे हैं। तो इसको तो मैं प्रूव कर दूंगा अभी कि ये गलत बात है। कैसे? मैंने जो सर्वे किया था उसके थ्रू मैंने देखा कि लोगों के मार्क्स में डिक्रीज़ हुआ है, ठीक है, लोगों के मार्क्स कम हैं लास्ट ईयर के कंपैरिजन में, ठीक है। तो सिनेरियो पूरा चेंज है, वैकेंसीज आपकी पाँच गुना है, बहुत ज़्यादा हैं पिछली बार की अपेक्षा। स्किल टेस्ट में भी आपका थोड़ा सा डाउनग्रेड हुआ है और इंग्लिश का स्किल टेस्ट लोग कह रहे हैं कि बहुत ईजी था, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं इंग्लिश का स्किल टेस्ट हमेशा ही ऐसा आया है, ठीक है। 2017 में ज़रूर प्रेसिडेंशियल आ गया था, बाकी कोई नई बात नहीं हो गई है, जो ऐसा नहीं हो गया है कि जो कभी हुआ ही नहीं था, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा घबराने की कोई बात हो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, जैसा रिजल्ट आता रहा है उसी तरीके से आएगा, ठीक है। तो इसलिए मैं कहता हूँ कि बहुत जल्दी हड़बड़ाने की ज़रूरत नहीं होती है, पहले पूरा प्रोसेस समझिए, कोई भी चीज़ हो रही है तो उसको समझिए कि ऐसा हो रहा है तो इसका क्या इफेक्ट हो सकता है और उसका पूरा डीप एनालिसिस करिए। ये नहीं कि एक आरटीआई आई और आप घबरा गए, इस तरीके से चीज़ें नहीं होती हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग बात करेंगे सर्वे की। तो जो सर्वे हम लोगों ने किया था उसमें लोगों ने खूब हेल्प की, 1106 कैंडिडेट्स ने पार्टिसिपेट किया और इस सर्वे का जो रिजल्ट में मेन चीज़ मैंने पाई, जो बल्क है जहाँ पर कैंडिडेट सबसे ज़्यादा लाई कर रहे हैं, पहला तो मार्क्स कम थे, ये चीज़ मैं बता दे रहा हूँ आपको, ठीक है। दूसरा जो यूआर कैटेगरी के सबसे ज़्यादा कैंडिडेट्स लाई कर रहे थे वो और ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस, इनके जो डेटा था लगभग लगभग एक सा था, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि 115 से 135 के बीच में बल्क जो है कैंडिडेट्स का इन कैटेगरीज में वो फॉल करता है, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें एससी कैटेगरी, तो एससी कैटेगरी में 110 से 125 के बीच में, वहीं एसटी कैटेगरी का तो बहुत ही नीचे स्कोर था, तो ये है 90 टू 115, ठीक है। तो ये बल्क ऑफ द कैंडिडेट्स था कि कहाँ पर कैंडिडेट्स बहुत ज़्यादा लाई कर रहे थे। इससे आप क्लियरली देख सकते हैं कि स्कोर में डाउनफॉल हुआ है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि लास्ट ईयर की तरह पेपर ऑब्वियसली टफ हो ना हो, लेकिन मार्क्स तो गिरे थे। तो यहाँ से एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि आपके जो कैंडिडेट्स के जो मार्क्स थे वो कम थे इस बार, ठीक है। तो ये कहना, अच्छा एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, लास्ट ईयर से रैंक भी आप गेस नहीं कर सकते इस बार, ठीक है। कुछ लोग रैंक के बेसिस पर कट ऑफ निकाल रहे हैं, बिल्कुल गलत है वो, ठीक है। क्योंकि जब 500 वैकेंसी होती है ग्रेड सी में, तो आप ग्रेड डी की रैंक अलग तरीके से बनती है ना, फिर फिर आपने अगर किसी ईयर में 70 वैकेंसी थी या 80 वैकेंसी थी ग्रेड सी की, और उसके नेक्स्ट ईयर ग्रेड सी में 500 वैकेंसी या 400 वैकेंसी है, तो ग्रेड डी की रैंक पर बहुत इफेक्ट पड़ेगा उससे, ठीक है। तो लास्ट इस ईयर आप नहीं कर सकते कंपैरिजन रैंक का पिछले ईयर के बेसिस पर। तो ये सर्वे के जो कैंडिडेट्स जिन्होंने पार्टिसिपेट किया था सर्वे पे, उनके हाईएस्ट मार्क्स हैं, कैटेगरी वाइज मैंने बताया है।
You are category के अगर हाईएस्ट मार्क्स की बात करें तो ये 159.10, ठीक है। ओबीसी कैटेगरी 160, ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट्स ने काफ़ी अच्छा स्कोर किया है, ठीक है, ओबीसी कैटेगरी। लेकिन एक चीज़ अच्छी ये है कि इस बार इन्हें 27% वैकेंसीज़ का एलोकेशन पूरा मिलने की उम्मीद है, तो कट ऑफ ईडब्ल्यूएस से नीचे रहेगा, ये बात तय है एकदम, ठीक है। कितना रहेगा वो आगे बात करेंगे। ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट की बात करें तो ये 158.60, ठीक है। SC category 150.7 and ST category 125। तो ये एसटी कैटेगरी, ये SC category, EWS, OBC and UR, ये कैटेगरी वाइज आपके हाईएस्ट स्कोरर थे, ठीक है। इनका नेम मैंने इसलिए नहीं डाला क्योंकि ये वेरीफाइड नहीं है, ठीक है, और वेरीफाइड नहीं है तो फिर इनका नेम मैं नहीं यहाँ पर दिखा सकता। अगर ये वेरीफाइड होता, मैं आपसे आपके स्कोर कार्ड लेता, तब फिर यहाँ पर वेरीफाई किया जा सकता था। तो अब हम लोग देख लेते हैं कि आपके सर्वे में जो कैटेगरी वाइज हाईएस्ट स्कोरर थे उनका। तो अगर बात करें यूआर कैटेगरी की तो इसमें हाईएस्ट जो स्कोर रहा है 159.10, ओबीसी कैटेगरी 160। ओबीसी कैंडिडेट्स ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, इनके जो नंबर्स हैं वो बहुत ही अच्छे हैं। लेकिन कोई डरने की बात लेकिन कोई डरने की बात नहीं है क्योंकि ओबीसी कैटेगरी को इस बार पूरा उनका रिजर्वेशन जो 27% का I hope कि उन्हें मिलेगा, ठीक है, क्योंकि वैकेंसी ज़्यादा हैं एंड मैंने आपको बताया भी था कि ऐसा क्यों होगा, तो कोई टेंशन की बात नहीं है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें तो 158.60, एससी कैटेगरी की बात करें 150.7 एंड एसटी कैटेगरी में 125। एसटी कैटेगरी का डेटा भी कम था, ठीक है, मतलब बच्चे भी कम थे एंड 125 ही हाईएस्ट मार्क्स मुझे मिला, ठीक है। तो ये कैटेगरी वाइज आपका हाईएस्ट स्कोरर थे। मैंने इनका नेम नहीं दिया है, उसका रीज़न ये है कि ये जो डेटा है ये वेरीफाइड नहीं है, ठीक है, वेरीफाइड नहीं है तो फिर मैं नेम भी नहीं दे सकता, क्योंकि अगर मैंने आपकी मार्कशीट मांगी होती उसमें बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाता, तो फिर आ, मैं यहाँ पर उसको नहीं दिखा सकता। हालांकि आप इस पर ट्रस्ट कर सकते हैं, I think कि यही अप्रॉक्सीमेटली चीज़ें होंगी। I hope कि किसी ने भी फेक एंट्री नहीं की होगी, और फेक एंट्री जो मुझे लगी भी थी वो मैंने हटा भी दी थी, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देख लेते हैं कि आपकी जो नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ हैं उनका क्या सीन रह सकता है, नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ का आपका। और ये जो वैकेंसीज़ हैं this is only for grade D, आप बिल्कुल भी कंफ्यूजन ना करें ग्रेड सी से, ठीक है। ये 2022 में आपकी ग्रेड डी की वैकेंसी जो रह सकती हैं वो मैंने चौंतीस सौ मानी है। मैंने आपको बताया कि छत्तीस सौ की पूरी उम्मीद है मुझे। मैंने 200 को नॉन एंटरटेनिंग वैकेंसीज मान के हटा दिया, ठीक है। मैंने सोचा कि एसएससी अगर नहीं भी एंटरटेन करता है तो कोई बात नहीं, लेकिन कट ऑफ अब आपका वो आना चाहिए जो आपका रियल फाइनल लगे, ठीक है। अब बार बार कट ऑफ बनाऊँ वो भी अच्छा नहीं लगता है कि आप लोग भी बार बार उससे चेंज हो सिनेरियो और आप लोग भी बार बार कहें कि समझ नहीं आ रहा है कौन सी कट ऑफ बताइए भैया ने। तो यहाँ पर मैं ये फाइनल बता रहा हूँ, ये मेरी फाइनल वर्डिक्ट है, इसके बाद कोई भी वीडियो नहीं आएगा कट ऑफ पर, ठीक है।
अनटिल एंड अनलेस कोई बहुत बड़ा चेंज हो जाता है, ठीक है। तो वैकेंसी चौंतीस सौ मान के ये है, तो इसमें यूआर को मैंने दी है तेरह सौ साठ वैकेंसीज़, ओबीसी कैटेगरी का नौ सौ अठारह वैकेंसीज़, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी को तीन सौ चालीस वैकेंसीज़, एससी कैटेगरी पाँच सौ दस एंड एसटी कैटेगरी दो सौ अड़तीस वैकेंसीज़। तो ये वैकेंसीज़ का एलोकेशन है। आगे की जो पूरी एनालिसिस है वो इसी पर बेस्ड है। वीडियो को स्किप मत करिएगा, पूरा धीरे धीरे समझते चलिए, ठीक है। तो ये आपकी वैकेंसीज़ हो गई एक्सपेक्टेड। तो अब अगर हम लोग बात करें अटेंडेंस की, तो ये आपके आरटीआई का रिप्लाई आ चुका है, ठीक है। आपकी आरटीआई की रिप्लाई में बताया गया है कि उनतीस हज़ार एक सौ अड़सठ लोगों ने पार्टिसिपेट किया है एंड ये जो है ये दोनों की होगी I think, ठीक है, ग्रेड सी एंड डी की दोनों की ही है, ठीक है। तो इतने बच्चों ने पार्टिसिपेट किया है। अगर इसको आप सिक्सटी थाउजेंड में से निकालेंगे तो ये आपकी अटेंडेंस अप्रॉक्सीमेटली हो जाएगी फोर्टी एट परसेंट। लेकिन आप लोग चिंता मत करिए, फॉर सेफ साइड, ठीक है, यहाँ पर भी मैं हर जगह मैंने सेफ साइड लेके चला है कि कोई एरर ना हो और झूठी उम्मीद किसी को ना दूँ मैं, क्योंकि मैं चाह रहा हूँ कि ये जो कट ऑफ है ये लास्ट हो एकदम फाइनल, ठीक है। और मेरी पूरी कोशिश है कि एसएससी की जिस दिन कट ऑफ है उस दिन आप कहें कि हाँ भैया किसी ने कट ऑफ प्रिडिक्ट की थी, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर 48 परसेंट ना लेके मैंने अटेंडेंस 55 परसेंट ही मानूंगा पूरे एनालिसिस के लिए, ठीक है। तो ये एनालिसिस थोड़ा सा अलग है, मैंने उतना ज़्यादा आपको वहाँ पे चीज़ें उलझाने के लिए नहीं रखी हैं कि आप पूरा कैलकुलेशन करके दिखाऊं, वो मैंने ऑलरेडी कर दिया है। तो 55 परसेंट आपकी अटेंडेंस हम लोग मान के चल। और अटेंडेंस आपका निकाला कैसे जाता है ये वीडियो पहले ही मैंने पूरा बना दिया है, आप कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा। जैसे यहाँ पर जो लोग नए होंगे उन्हें शायद चीज़ें समझ में ना आए, वो कहें कि भैया अटेंडेंस तो आपका ज़्यादा है, 65 परसेंट के आसपास ऊपर है कुछ। लेकिन अगर आपको भी ऐसा डाउट है तो आप प्लेलिस्ट में जाके, वीडियोज़ में जाके वो वीडियो देख लीजिए कि अटेंडेंस जो है स्किल टेस्ट की वो निकाली किस तरीके से जाती है, ठीक है। तो आप ये मानकर चलिए कि 55 परसेंट हम मानेंगे अभी भी, जबकि है नहीं आपकी अटेंडेंस, लेकिन फॉर सेफ साइड, ठीक है। अब अगर हम लोग आगे बात करें कि आपके एक्सपेक्टेड स्किल पास कैंडिडेट की, तो देखिए यहाँ पर एक चीज़ ये हो गई है, जैसे इस चीज़ को आप बहुत अच्छे से समझिएगा, हिंदी का स्किल टेस्ट हिंदी से बच्चे ज़्यादा सिलेक्ट होते थे, ठीक है, और हिंदी का ही स्किल टेस्ट आपका टफ आ गया, ठीक है। मतलब टफ क्या मतलब बच्चों के हिसाब से चीज़ें नहीं हुई और जो आपका रिजल्ट है वो अब डाउन जाएगा हिंदी का कंपैरिजन में, पहले जैसे जाता था उसके कंपैरिजन में। वही बात करें इंग्लिश की, तो इंग्लिश का केसी आ गया, ठीक है, केसी का मैटर आ गया, केसी जैसा मैटर आ गया, तो क्या बहुत ज़्यादा चेंजेस हो जाएंगे? देखिए इंग्लिश का केसी ही बोला गया है हमेशा, ठीक है, 2017 को छोड़कर, तो कोई बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं होना, इनका 35-40 परसेंट रिजल्ट जाएगा और हिंदी का भी 40 या 40-45 के आसपास जाएगा और टोटल आपका 45 परसेंट आप मान लो मैक्स टू मैक्स, ठीक है। लेकिन फॉर सेफ साइड यहाँ पर भी मैंने 50 परसेंट आपका रिजल्ट लेके चलूँगा, वर्स्ट सिनेरियो हम लोग कंसीडर करके चलेंगे, ठीक है। बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं छोड़ रहा हूँ मैं इस बारे वीडियो में, पूरी मैंने ये कोशिश की है कि जितना टाइटली हो सकता है उतना वीडियो बनाया जाए, कोई भी एरर ना हो आपकी। तो हम लोग कितना मानेंगे, 50 परसेंट मानेंगे कि 50 परसेंट बच्चे जो हैं पास हो जाएंगे, जो कि कभी भी नहीं हो सकते मेरे हिसाब से, ठीक है। आपके जो पासिंग कैंडिडेट्स हैं वो 45 परसेंट मैक्सिमम जाएगा, मैक्सिमम, लेकिन हम लोग कितना मान के चलेंगे 50 percent for safe side. Okay.
So इस स्लाइड में अगर हम लोग बात करें तो ये आपकी कैंडिडेट्स की जो स्लाइड है ये है ग्रेड सी सिलेक्टेड, और इसमें जो कैंडिडेट्स हैं इसमें you are category में जो स्टूडेंट्स हैं उनके मार्क्स हैं 131 प्लस, और जो ये ओ बी सी कैटेगरी में हैं उनके 130 प्लस, ई डब्ल्यू एस भी 131, S C category 114 and S T category 106। ये आपकी ग्रेड सी की कट ऑफ थी एंड ये वो कैंडिडेट्स हैं जो ग्रेड सी में सिलेक्टेड हैं, ठीक है। तो you are category में अगर बात करें इकतीस सौ पैंसठ लोग हैं, उनतालीस सौ इक्यानवे ओ बी सी में, सोलह सौ चौहत्तर लोग ई डब्ल्यू एस में सिलेक्टेड हैं एंड एस सी कैटेगरी में पच्चीस सौ पैंतीस लोग, एस टी में आठ सौ निन्यानवे। ये आपके नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स हो गए जो ग्रेड सी में सिलेक्टेड हैं। अब number of candidates will qualify skill test in grade D, ठीक है। तो ये जो है ये आपका वो लोग हैं जो मेरा आ, मैंने जो 50 परसेंट की जो आप कैलकुलेशन की है मैक्सिमम मैं मान के चल रहा हूँ, इससे ज़्यादा कैंडिडेट्स हो भी नहीं सकते क्योंकि 50 परसेंट बहुत ज़्यादा हो गया, क्योंकि आपका रिजल्ट अगर मैक्सिमम भी आएगा तो 45, बट फॉर सेफ साइड हमने जैसा कि बताया कि 50 परसेंट की हम लोग लेके चल रहे हैं। तो you are category में आपके 870 लोग क्वालिफाई करेंगे, ओबीसी कैटेगरी में एक एक हज़ार सत्तानवे, ई डब्ल्यू एस में चार सौ साठ, एस सी कैटेगरी में छः सौ सत्तानवे एंड एस टी कैटेगरी में दो सौ सैंतालीस। तो ये आपके वो लोग हो गए जितने लोग मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ये आपका ग्रेड डी का स्किल क्वालिफाई करेंगे। अब अगर आगे बढ़ते हैं तो इस स्लाइड में आप लोग देखेंगे ये आपकी कैटेगरीज हैं सारी। इसमें जो हमने माना number of candidates will qualify skill test in grade D, तो जो हम लोगों ने एज्यूम किया था ये वही कैंडिडेट्स हैं, ठीक है। तो इतने कैंडिडेट्स हो गए और नंबर ऑफ़ एक्सपेक्टेड वैकेंसीज आपकी जो हैं वो इतनी है, चौंतीस सौ के हिसाब से इतनी कैटेगरी वाइज आपकी वैकेंसी है। You are की तेरह सौ साठ, ओ बी सी की नौ सौ अठारह, ई डब्ल्यू एस की तीन सौ चालीस एंड मतलब कि पूरा पूरा उनका रिजर्वेशन लगा के जितने भी सीट्स उनकी बन रही हैं वो यहाँ पर लिखी गई हैं, ठीक है, जो कि हमने बात की थी वीडियो के स्टार्टिंग में भी। अब यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट है वो समझने वाला है, ये ओवरलैपिंग का कॉन्सेप्ट आप ध्यान से थोड़ा समझेंगे तो आपको पूरी चीज़ें समझ में आएंगी। अब देखिए यहाँ पर जो आपकी वैकेंसीज़ थी, नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स इतने थे और आपकी जो वैकेंसीज़ थी वो नम, जो you are category में पास होने वाले लोग थे वो इतने थे, ठीक है, और कैंडिडेट्स आपके इतने हैं एंड वैकेंसीज़ हम लोगों ने बात की तो ये है आपकी तेरह सौ साठ वैकेंसीज़ you are की, ठीक है। अब तेरह सौ साठ वैकेंसीज़ हैं और लोग तो आठ सौ सत्तर ही हैं, तो इस हिसाब से तो कट ऑफ बहुत ज़्यादा डाउन हो जाना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होगा क्योंकि अभी इसमें लोग जंप करके आएंगे अदर कैटेगरीज़ के, ठीक है। तो ओबीसी कैटेगरी से जो ओवरलैपिंग होगी, जो एक हज़ार सत्तानवे लोग हैं, इनमें से अप्रॉक्स दो सौ लोग जाएंगे you are category में, ठीक है। You are से जो सबसे ज़्यादा you are में ओवरलैपिंग होती है वो होती है ओबीसी से। आफ्टर that जो ओवरलैपिंग होगी वो होगी ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से। यहाँ पर ये जो चार सौ साठ लोग हैं इनमें से अप्रॉक्स नाइन्टी लोग जाएंगे आपके जनरल कैटेगरी में, एंड एससी से भी 45 और एसटी से बहुत कम 10-15 मान लीजिए मिनिमम मैक्सिमम, ठीक है। तो ये आपकी ओवरलैपिंग एसटी कैटेगरी की हो गई। और टोटल की बात करें तो 345 ये आपकी ओवरलैपिंग होगी। अब अगर आप 345 प्लस 870 भी कर लें तब भी ये 1360 पूरा नहीं होता है। तो इस केस में अगर इसको जोड़ भी आप लें तो ये आपका होता है 1200 के अप्रॉक्स जाके, ठीक है। तो अब आपकी जो वैकेंसीज बचती भी हैं 160, इनको फिल करने के लिए कट ऑफ को गिराना पड़ेगा, ठीक है। तो उसके बाद अब बहुत सारे पैरामीटर्स हैं कि कट ऐसे ही नॉर्मली कोई भी नहीं जा सकता है, पूरा यूआर का क्राइटेरिया फॉलो करना पड़ेगा, उतनी ही एरर चाहिए होगी, वो लोग जंप करेंगे, ठीक है। तो वो आपको पता होगा कि किस तरीके से ओवरलैपिंग होती है। फिलहाल आप ये मान के चलिए कि 870 लोग यूआर के होंगे, मतलब कि जिन लोगों की रैंक सपोज that अगर 1360 वैकेंसीज हैं और आपकी रैंक अगर 1200 है तो सिलेक्शन सोचकर मत चलिए, क्योंकि अभी इसमें बाकी कैटेगरीज के लोग जंप करके आएंगे और आपकी जो रैंक है वो बढ़ जाएगी और आप बाहर हो जाएंगे। और जो बाकी कैटेगरीज़ हैं जैसे ई डब्ल्यू एस में जिनकी रैंक अभी 400 है और सीट्स अगर 340 भी हैं तब भी आपका सिलेक्शन होने के चांसेस हैं, क्योंकि अभी यहाँ से 90 लोग अप्रॉक्स जाएंगे यूआर कैटेगरी में, तो आपकी रैंक कम हो जाएगी और यूआर वालों की रैंक बढ़ती है। ये कॉन्सेप्ट है ओवरलैपिंग का, ठीक है, सिंपल सा। तो इस तरीके से आपके जो ओवरलैपिंग है वो 345 लोगों की टोटल होगी। अब बढ़ते हैं आगे इन सब सारी चीज़ों के कैलकुलेशन के बाद। ये आपकी जो है, ये है आपकी final expected cut off for grade D, ठीक है। और ये बहुत हद तक ऑथेंटिक है, यही आपकी फाइनल की कट ऑफ रहने वाली है। यूआर की अगर हम लोग बात करें तो ये आपकी जाएगी 128 प्लस माइनस टू, ये मैक्सिमम है, मतलब अगर मैं बात करूं मैक्सिमम, ठीक है, इससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता कि जा सकती है, ठीक है, उस केस की बात कर रहा हूँ। तो यूआर की बात करें 128 प्लस माइनस टू, ठीक है। अब जिन लोगों के 126 भी हैं वो ऐसा नहीं सोचेंगे कि वो सीधे बाहर हैं, बिल्कुल उनके बहुत अच्छे चांसेस हैं अभी भी, ठीक है। मैंने बस ये है कि बहुत सेफ साइड लेके चला हूँ तो इसलिए ये कट ऑफ थोड़ी सी इंक्रीज़ कर गई है, बट इसका ये मतलब नहीं है कि कट ऑफ पुरानी वाली बेकार थी या उसका कोई मतलब नहीं है, वो अभी भी रिलेवेंट है उतनी ही जितनी पहले थी, ठीक है। एक आध नंबर का फ़र्क ज़रूर होगा, लेकिन अभी मैंने यहाँ पर बहुत सारे कॉलम्स बनाए हैं। तो यहाँ पर सुपर सेफ स्कोर आपका क्या है फॉर नेक्स्ट एग्जाम, ये वाला भी एक कॉलम है। तो इन सब की बात करेंगे तो ओबीसी कैटेगरी में जिन लोगों के 126 मार्क्स हैं तो 126 प्लस माइनस टू ये ओबीसी की कट ऑफ है। सत्ताईस, एक सौ सत्ताईस मार्क्स आपके प्लस माइनस टू ये आपकी ईडब्ल्यूएस की है। एससी कैटेगरी में 114 प्लस माइनस तीन, यहाँ पर प्लस होने के चांसेस मुझे थोड़े से लग रहे हैं।
एस टी कैटेगरी निन्यानवे प्लस माइनस तीन, ठीक है। इन ऊपर की तीन कैटेगरीज में मुझे उम्मीद है कि माइनस होने की बहुत ज़्यादा, एंड लास्ट वाली में भी, लेकिन एससी में मुझे थोड़ा सा लगता है कि कहीं कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि एससी कैटेगरीज में कट ऑफ जो है वो इतनी ही रह सकती है अगर वैकेंसीज इतनी ही रहती हैं तो, ठीक है। तो ये आपकी कैटेगरी वाइज कट ऑफ हो गई। इसके बाद इसके बाद अगर बात करें सुपर सेफ स्कोर की, तो 131 से ऊपर जो भी लोग हैं यूआर कैटेगरी में, ये एकदम श्योर हो सकते हैं कि इनका सिलेक्शन होगा अगर वैकेंसीज चौंतीस सौ रहती है तो, ठीक है। मैं यहाँ पर मेंशन भी कर देता हूँ, देखिए ये आपका चौंतीस सौ वैकेंसीज़ के लिए है, ठीक है। इतनी वैकेंसी आपको चाहिए ग्रेड डी में, तब ये आपका कट ऑफ वैलिड है, ठीक है। आगे अगर बात करें, अगर आपके ओबीसी में एक सौ उनतीस से ऊपर स्कोर है तो आप बिल्कुल सेफ़ हैं, ठीक है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 130 से ऊपर वाले सारे सेफ़ हैं बिल्कुल, ठीक है। एससी कैटेगरी में 117 से ऊपर वाले सारे सेफ़ हैं एकदम। एसटी कैटेगरी में 103 से ऊपर वाले भी एकदम सेफ़ हैं, ठीक है। ये सुपर सेफ स्कोर है। इसके ऊपर अगर किसी भी कैटेगरी के हों और आपकी कैटेगरी का स्कोर फॉल कर रहा है जो मैंने यहाँ पर लिखा है, तो आप लोग एकदम श्योर हो जाइए कि सिलेक्शन श्योर है यहाँ पर। और जो एक और कैटेगरी है वो ये है कि डोंट लूज़ होप, ठीक है, आप लोग उम्मीद मत छोड़िए। तो इस कैटेगरी की अगर हम लोग बात करें तो 125 अगर आपके यूआर में है, अब देखिए 120 पे मत पूछिएगा, उसके लिए आपको ज़्यादा बड़ा नंबर चाहिए होगा, ठीक है। उतनी बड़ी वैकेंसीज आपके लिए शायद नहीं होगी, लेकिन 125 के आसपास भी अगर आपके हैं प्लस माइनस दो एक, तो फिर आप उम्मीद में रहिए कि हाँ बिल्कुल चांसेस बन सकते हैं अगर 4000 वैकेंसीज़ के अप्रॉक्स जाती हैं तो, ठीक है। और वैसे भी बन सकते हैं, ठीक है। ये मैंने टफेस्ट सिनेरियो लेके चला है जिसमें मैंने माना है कि आपकी अटेंडेंस जो है वो 50, सॉरी आपकी जो स्किल का क्वालिफाइंग कैंडिडेट्स है वो 50% रहने वाले हैं तब, ठीक है। तो 125 के आसपास अगर आपके मार्क्स हैं तो यूआर में आप होप लगा सकते हैं, लेकिन तैयारी करते रहिए नेक्स्ट एग्जाम की भी, क्योंकि अगर आपको मिल भी गया तो C B I C, D O P या फिर कोई भी बॉर्डर का डिपार्टमेंट आपको मिलेगा, तो इसलिए तैयारी करते रहिए अगर 125 के आसपास है तो। अगर ओबीसी की बात करें तो 122 के आसपास आप उम्मीद लगा सकते हैं कि हाँ शायद कुछ आपको मिल जाएगा। ईडब्ल्यूएस में 124, एससी कैटेगरी 112, ये आप थोड़ा सा नीचे भी कर सकते हैं इसको, 111 10 पे भी आप उम्मीद लगा के बैठ सकते हैं, ठीक है, थोड़ी सी, बहुत ज़्यादा नहीं। एंड एसटी कैटेगरी में अच्छा मैं जब ये कह रहा हूँ कि थोड़ी सी, तो इसका ये मतलब नहीं है कि निगेटिव एस्पेक्ट में मत लीजिएगा, मतलब यहाँ पर ये है कि आप बॉर्डर पे हैं, ठीक है। अगर आपको सिलेक्शन मिलेगा भी तो आपको बीआरओ या सीबीआईसी इसी तरीके के कोई डिपार्टमेंट मिलेंगे, तो उस सेंस में मैं कह रहा हूँ कि उम्मीद अच्छे डिपार्टमेंट की तो बहुत ही कम है और सिलेक्शन शायद हो जाए, ठीक है, अगर वैकेंसीज बढ़ी तो। तो ये और एसटी कैटेगरी में अगर आप 96 97 पे हैं तो फिर आप थोड़ी सी उम्मीद में रह सकते हैं। तो ये आपकी थी उम्मीद लगाने वाली कट ऑफ, ये आपकी थी super safe cut off and ये आपकी थी कट ऑफ, ठीक है। तो ये सारी कट ऑफ मैंने बना दी हैं। अब आपको डिसाइड करना है कि आपको आ, क्या सोचना है, किस तरीके से डिसीजंस लेने हैं, लेकिन ये सिर्फ एक कट ऑफ है, ये सिर्फ एक आइडिया है MWB की तरफ से, एंड इस कट ऑफ के बेसिस पर आप अपने डिसीजंस चेंज नहीं करेंगे एंड आपके जो भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उसको कंटिन्यू रखेंगे। आफ्टर that यही लास्ट वीडियो है आपका, इसके बाद आपकी कट ऑफ की कोई भी वीडियो नहीं आने वाली और कोई भी एनालिसिस नहीं होगा, क्योंकि इसमें सारी चीज़ें जितनी भी मैक्सिमम हो सकती थी वो सारी कंप्लीट कर ली गई हैं। इसके अलावा अगर आप डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं, telegram पर भी इसी नेम से चैनल है, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उससे आप उसको ज्वाइन कर लेंगे। Thank you so much.